आज का ये वीडियो आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि आज बात करेंगे गणित के वायरल प्रश्न के बारे में। यह आपका सेट सी है, यहाँ पे आपको विषय कोड मिलेगा और यहाँ पे आपको प्रश्न पत्र क्रमांक मिलेगा। और आपको बता दें इस साल आपके परीक्षा में 138 प्रश्न पूछे जाने वाले हैं गणित से।
आपको समझना है कि 17 फरवरी का दिन है और आप गणित की परीक्षा दे रहे हैं। एक एक प्रश्न को आप सॉल्व कीजिए, आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी हुई है, क्योंकि जैसा क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल रहा है सीधे आपकी परीक्षा में देखने को मिलेगा। तो जल्दी से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। मां सरस्वती का नाम लीजिए, आपका रिजल्ट काफी बढ़िया आएगा। इसी बात पे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आइए देखते हैं कि वीडियो में प्रश्न क्या क्या कह रहा है।
तो सबसे पहला नंबर प्रश्न देखिए, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि बिंदु माइनस तीन कमा प्लस पांच किस चतुर्थांश में स्थित है। आपको ये बताना है कि माइनस तीन और प्लस पांच जो है वह किस चतुर्थांश में स्थित है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ। तो बिल्कुल इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन आपका बी नंबर, यह द्वितीय चतुर्थांश में स्थित है। क्यों स्थित है? क्योंकि आपको हमने बहुत बार बताया है कि यहाँ पे संख्या से कोई मतलब नहीं होता है कि कोई भी संख्या हो, यहाँ पे मतलब ये होता है कि वह संख्या माइनस में है या प्लस में है, या पहला संख्या माइनस में है दूसरा संख्या प्लस में है, या पहला संख्या प्लस में है और दूसरा संख्या माइनस में है। अगर दोनों संख्याएं प्लस में होती है तो वह प्रथम पाद में होता है, अगर पहला संख्या माइनस में होती है और दूसरी संख्या प्लस में होती है तो यह द्वितीय पाद में होती है या द्वितीय चतुर्थांश में होती है। पाद कहे तो या चतुर्थांश कहे तो बात एक ही होता है। अगर दोनों संख्याएं माइनस में होती है तो तृतीय में हो जाती है, और पहला प्लस होता है और दूसरा माइनस होता है तो चतुर्थ चतुर्थांश में हो जाता है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे है माइनस पहले संख्या यानी कि माइनस थ्री है और प्लस फाइव है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा कि द्वितीय चतुर्थांश हो जाएगा। और देखिए जो भी आपको एक एक पॉइंट आपको बता रहे हैं उसको आपको ध्यान में रखना है। तो आइए बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की कि अगला नंबर प्रश्न हम सभी का क्या कह रहा है। तो देखिए अगला नंबर प्रश्न है हम सभी का कि निम्नलिखित में कौन जो है वह परिमेय संख्या है। इसमें से आपको बताना है कि परिमेय संख्या कौन है, यानी कि वह कौन ऐसी संख्या है। इसमें से चार ऑप्शन जो दिया गया है जिसे हम लोग पी बट्टे क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ऑप्शन सी नंबर, यह आपकी एक परिमेय संख्या हो जाएगी। क्यों? क्योंकि देखिए टू रूट थ्री अब बट्टे रूट थ्री दिया गया है, तो रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा, बच जाएगा केवल कितना टू, और टू को आप क्या लिख सकते हैं टू बट्टे वन लिख सकते हैं, यानी कि यह पी बट्टे क्यू के रूप में आ गया, यही आपकी क्या हो जाएगी आपकी परिमेय संख्या हो जाएगी। जितने भी आपको पॉइंट्स बता रहे हैं आपको एकदम दिमाग में बैठाते जानिए कि कैसे बनता है, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या प्रश्न कह रहा है। तो प्रश्न कह रहा है हम सभी का, एक द्विघात समीकरण का घात होता है। एक द्विघात समीकरण का घात क्या होता है? आपको बहुत बार हमने बताया है कि एक द्विघात समीकरण का घात कितना होता है, दो होता है, यानी ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन ए नंबर। अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है कि साइन स्क्वायर पैंतालीस प्लस कॉस स्क्वायर पैंतालीस का वैल्यू कितना होता है। तो आप सभी को पता है कि साइन स्क्वायर पैंतालीस और कॉस स्क्वायर पैंतालीस का वैल्यू कितना होगा, एक होगा। क्यों एक होगा इसे भी आप ध्यान से समझ लीजिए। देखिए sine square theta plus cos square theta बराबर क्या जानते हैं, वन जानते हैं। साइन स्क्वायर थीटा आप प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा बराबर आप क्या होता है, वन होता है। देखिए यहाँ पे जो है थीटा का वैल्यू 45 है और यहाँ पे भी 45 है, यानी कि थीटा का वैल्यू दोनों में बराबर है। तो जब दोनों में बराबर हो जाएगा तो इसलिए इसका क्या हो जाएगा उत्तर आपका बी नंबर आपका आंसर हो जाएगा कि क्या होता है, एक होता है, है ना। चलिए आगे बात करते हैं।
अगले नंबर प्रश्न की, तो अगला देखिए प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और प्रश्न कह रहा है कि प्रायिकता का अधिकतम मान होता है। जो प्रायिकता का मान होता है अधिकतम, वो अधिकतम मान क्या होता है? तो आप सभी को पता है कि परिकतम, प्रायिकता का जो अधिकतम मान होता है वह एक होता है। एक एक क्वेश्चन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, आप एक भी क्वेश्चन को छोड़िएगा, वीडियो को छोड़ करके जाइएगा तो काफी नुकसान हो सकती है बाबू, इससे बाहर क्वेश्चन आपकी परीक्षा में नहीं आ सकती है। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, पाई है, तो आपको हमने बहुत बार बताया है कि पाई कौन सी संख्या है, तो पाई एक अपरिमेय संख्या है, यानी ऑप्शन जो हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। तो आप याद कर लीजिए कि पाई क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की, फटाफट करते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न कह रहा है, क्योंकि आपके पास समय काफी कम है, कि बहुपद x square plus two x plus one का एक शून्य कौन है, यानी कि यहाँ से आपको शून्यक बतानी है। तो शून्यक बताने के लिए आप क्या कीजिएगा, यहाँ आराम से आप कर दीजिएगा x square plus two x plus one बराबर का जीरो। और यहाँ पे देखिए ये जो है संख्या है, इसको पहली वाली और तीसरी संख्या को गुणा करते हैं और वो जितना आता है उसको तोड़ करके हम लोग बीच वाली संख्या के मान के बराबर लाते हैं। तो एक्स स्क्वायर में वन से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और एक्स स्क्वायर को तोड़ करके आपको क्या लाना है, बीच के बराबर लाना होता है। तो देखिए यहाँ से अगर एक्स स्क्वायर आप प्लस एक्स आप प्लस एक्स अगर हम लोग लिख देते हैं वन बराबर जीरो, तो क्या यह एक्स में एक्स से गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और एक्स को एक्स को जोड़ेंगे तो टू एक्स हो जाएगा, यानी कि बात यहाँ पे क्या है, बिल्कुल सही है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें से ये जो दो संख्याएं बन गई और यहाँ पे दो संख्याएं बन गई, यानी कि जो है चार पद बन गया, इसमें से दो जो संख्या है वो एक जगह कर लेंगे, दो संख्या को एक, एक जगह कर लेते हैं और इनमें से कॉमन करते हैं। तो देखिए इसमें एक्स स्क्वायर प्लस एक्स में से एक्स को कॉमन लेंगे, यानी एक्स प्लस क्या हो जाएगा, यहाँ पे जब हम लोग एक्स को बाहर कर देंगे तो एक्स प्लस वन बचेगा, और प्लस यहाँ से देखिए यहाँ वन को कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस क्या होगा, वन बचेगा, बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यहाँ पे अब देखिए एक्स प्लस वन और यहाँ पे एक्स प्लस वन, यानी कि ये बहुत अच्छा बात है कि दोनों ये सेम आ गया, और इसके बाद से एक्स प्लस वन यानी कि एक्स प्लस वन, ठीक है, एक्स प्लस वन और एक्स प्लस वन बराबर क्या हो गया, जीरो। तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वन बराबर जीरो अगर लेते हैं एक बार, क्योंकि दोनों संख्या तो वही है, बात वही है, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा, क्योंकि ये पक्षांतरित हो जाएगा, इसलिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा। एक एक स्टेप आप समझते हैं कि कैसे बन रहा है ना, ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगले प्रश्न की बात करते हैं, देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि एक वृत्त पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। काफी इजी क्वेश्चन है, तो क्या होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, बिल्कुल एक जो वृत्त होती है उस पर कितनी स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है, तो स्पर्श रेखा की संख्या जो होती है वो क्या होती है, अनंत होती है, यानी कि अनंत आप एक वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींच सकते हैं ना। ये मान लीजिए वृत्त है, यहाँ से कहीं से भी आप खींच सकते हैं, अनंत खींच सकते हैं ना, केवल स्पर्श करती जानी चाहिए बस यही, तो अनंत आपका हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी नंबर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं, देखिए अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि आंकड़ा चौबीस कमा पंद्रह कमा बाईस कमा तेरह कमा नौ कमा दस तथा तीस का परिसर क्या होगा। यहाँ पे आपको क्या बताना है, परिसर बताना है। तो परिसर बताने के लिए क्या होता है कि अधिकतम माइनस अधिकतम मान माइनस का न्यूनतम मान होता है। तो अधिकतम मान देखिए यहाँ पे क्या है, तीस है, हाँ और उसके बाद से सबसे छोटा मान क्या है इसमें से, तो यहाँ पे देखिए सबसे छोटा मान नौ है, तो अधिकतम मान माइनस का यानी कि घटा देंगे हम लोग, तो अधिक में से सबसे छोटा को घटा देंगे तो तीस में से नौ घट जाएगा, कितना बच जाएगा बाबू, तो इक्कीस बच जाएगा। तो इक्कीस देखिए कहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, तो आपका ऑप्शन बी नंबर में दिया गया है, तो ऑप्शन बी नंबर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। कैसे बना आप फटाफट से बना लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि साइन 90 माइनस थीटा बराबर होता है, साइन 90 माइनस थीटा जो बराबर होता है वो किसके बराबर होता है, आपको ये बताना। तो आपको पता है कि साइन 90 माइनस जो थीटा होता है वो कॉस थीटा के बराबर होता है, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा। एकदम दिमाग में आपको बैठाते जानी है। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या करा। और हाँ, अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आगे से वीडियो नहीं मिल पाएगी, है ना। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक एक क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सीधे आपकी परीक्षा में पूछा जाएगा बाबू, बहुत ही बढ़िया प्रश्न। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि किसी घटना ई के लिए P into E plus P into नहीं ई बराबर क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि जो भी प्रयोक्ता होती है उसमें घटना ई और नहीं होने की प्रयोक्ता, यानी कि होने की प्रयोक्ता और नहीं होने की प्रयोक्ता किसके बराबर होती है बाबू, बिल्कुल तो एक एक के बराबर होती है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि नौ कमा दस कमा ग्यारह कमा नौ कमा दस कमा ग्यारह कमा ग्यारह पाँच कमा सात कमा नौ छः बहुलक है। अब देखिए बहुलक ऐसे ज्ञात की जाती है जो सबसे ज्यादा बार आई होती है ना किसी भी आंकड़ा में, वही आपका बहुलक होती है। तो यहाँ पे देखिए सबसे ज्यादा बार कौन संख्या आया हुआ है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ग्यारह, क्योंकि ग्यारह जो है बहुत बार आया है इसमें, यानी कि सबसे ज्यादा ग्यारह आया है, क्योंकि देखिए ग्यारह एक दो तीन बार आया है, तीन बार ग्यारह आया है, यानी कि सबसे ज्यादा बार आया है, तो जो सबसे ज्यादा बार आएगा उस आंकड़ा में वही आपका बहुलक हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन बहुपद नहीं है। इसमें से आपको ये बताना है कि निम्नलिखित में जो है वह कौन बहुपद जो है नहीं है। यहाँ पे बहुपद नहीं है कौन, आपको ये बताना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए बहुपद जो है यहाँ पे आपका सी नंबर नहीं है, क्योंकि देखिए ये एक्स का पावर क्या कर रहा है वन बट्टे का टू, वन बटे का टू का मतलब क्या हो गया कि ये रूट में चला जाएगा और रूट में संख्याएं नहीं होती है, यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा कि ये आपकी बहुपद नहीं है। क्या नहीं है, यह बहुपद आपकी नहीं है। चलिए आगे बात करते हैं। फटाफट से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, समय आपके पास काफी कम है, बहुत जबरदस्त क्लास चल रही है, एक एक क्वेश्चन एक एक वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जल्दी से चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिए, फटाफट से लाइक नहीं किए तो जल्दी से लाइक कीजिए। अगला अगला क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है। अगला क्वेश्चन है कि साइन 35 डिग्री बट्टे की कॉस 55 डिग्री का वैल्यू कितना होता है। तो आपको बताया है कि इसका आंसर कैसे बनता है आपको। तो देखिए इसमें क्या होता है कि किसी एक मान को चेंज कर लिया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि साइन 35 दिया गया तो साइन 35 को आप बदल लीजिए, तो साइन यहाँ पे 35 है तो 19 माइनस पचपन हो जाएगा, है ना। अब बट्टे का कॉस का 55 यहाँ पे दिया ही गया है। अब साइन 90 माइनस थीटा किसके बराबर होता है, कॉस थीटा के बराबर होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कॉस 55 डिग्री और नीचे भी है कॉस 55 डिग्री, तो कॉस 55 डिग्री कॉस 55 डिग्री कट जाएगा, बच जाएगा क्या चीज वन आ जाएगा। बस आप एक तरीका याद करके रखिएगा, अगर आपको इसे सॉल्व करने का नहीं पता है तो ट्रिक याद करके रखिएगा। अगर बट्टा वाला होगा तो समझिए कि वहां पे वन होगा, आंसर उसका वन आएगा ही आएगा, है ना। अधिक में यही देखा जाता है तो आपको वन पे टिक कर देना है। अगर आपके पास समय कम रहता है, समय नहीं बचता है तो फटाफट से आप वन पे टिक कर दीजिएगा। इतना बात एकदम दिमाग में आपको बैठा करके रखनी है। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला जो प्रश्न है काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है कि ए पी माइनस तीन कमा माइनस वन बटे टू कमा टू का कौन सा पद जो है वह ग्यारहवां पद है। अब यहाँ पे ग्यारहवां पद बताना है, तो ग्यारहवां पद बताने के लिए काफी इजी ट्रिक आपको बताए थे कि आपको ए प्लस लिख लेना है और जितना पूछेगा उसमें से एक को घटा करके और उतना डी से गुणा कर देना है, यानी कि ग्यारह पूछा है तो दस गुने डी, है ना। अब देखिए यहाँ पे ए का वैल्यू कितना है तो माइनस का थ्री है। अब देखिए यहाँ पे जो वैल्यू आपको दस का दस हम लोग रखेंगे क्योंकि दस तो यहाँ पे दिया गया है। अब यहाँ पे डी का वैल्यू लिखना है तो डी बराबर क्या होता है, दूसरा पद में से पहला पद को घटा देंगे तो माइनस वन बटे टू में से घटाएंगे ये तीन को तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यानी कि प्लस अब बटे कुछ नी, नीचे नहीं है तो वन लगा देंगे। अब यहाँ पे देखिए इसे हम क्या करेंगे, इसको बस भिन्न का जोड़ कर देना है तो दो का दो हो जाएगा, यहाँ पे माइनस का वन हो जाएगा, यहाँ पे कट जाएगा तो यहाँ पे, यहाँ पे वन से वन भाग हो जाएगा तो बचेगा क्या चीज़, यहाँ पे टू बचेगा तो तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा, तो छः होगा यहाँ पे, यानी कि पाँच बटे दो आएगा। कितना होगा, क्योंकि माइनस का वन है, माइनस का वन प्लस पाँच तो पाँच बटे दो हो गया, यहाँ पे पाँच बटे दो हो गया। अब देखिए यहाँ से इसको कटा देंगे हम लोग इसी तरीके से, यहाँ से भी कटा सकते हैं, तो पाँच दूनी यहाँ पे क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, है ना। अब देखिए यहाँ पे पाँच पाँच से गुणा करने के हो जाएगा पच्चीस, अब पच्चीस में तीन को घटा देंगे आप लोग, क्योंकि यहाँ पे माइनस में ये तीन ना, तो पच्चीस में से तीन बाहर चला जाएगा, कितना बचेगा, बिल्कुल तो पच्चीस में से जब आपका तीन जो है बाहर चला जाएगा कितना बचेगा आपका, बाईस बचेगा, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, पच्चीस में से आपको तीन को घटा देना तो हो जाएगा कितना, बाईस हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न काफी इजी क्वेश्चन है, और देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि बहुपद four x square minus four x plus one के मूलों का गुणनफल क्या होगा, यानी कि अल्फा इंटू बीटा का जो वैल्यू होता है वो कितना होता है। तो आपको बताए थे काफी इजी ट्रिक है कि इसमें आपको बस अंतिम वाला जो पद है उसको लिख लेना है ऊपर, और जो सबसे अंतिम वाला पद है, पहला वाला पद है उसको लिख लेना है नीचे, यानी कि वन बटे जो फोर है उसका आंसर हो जाएगा। बस जब भी गुणनफल पूछेगा तो सबसे अंतिम वाला पद ऊपर और भाग दे देना है आपको सबसे पहले वाला पद से, यानी कि वन बटे फोर इसका क्या हो जाएगा, इजी क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन जो होगा इसका बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, बहुत ही शानदार प्रश्न है, और प्रश्न कह रहा है कि एपी का पहला पद ए और सार्वंतर जो डी है तो एन, एन पदों का योग क्या होगा। तो योग के लिए तो ये तो फॉर्मूला हो गया ना बाबू, तो फॉर्मूला क्या होता है, एन बटे two into two a plus n minus one into d होता है, यानी ऑप्शन जो डी दिया गया आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला नंबर प्रश्न काफी इजी क्वेश्चन है कि वन बटे रूट थ्री किसका वैल्यू होता है। तो वन बटे थ्री जो वैल्यू होता है वो किसका वैल्यू होता है, बिल्कुल तो टेन तीस का वैल्यू होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। ये वैल्यू आपको जरूर याद करके रखनी है, नहीं तो काफी ज्यादा दिक्कत हो जाएगी, इससे सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है। आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला नंबर प्रश्न हम सभी का क्या कह रहा है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, और उन्नीस नंबर प्रश्न देखिए कह रहा है हम सभी का कि अर्धगोले का संपूर्ण वक्र पृष्ठीय, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है। अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो देखिए संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करते हैं तो थ्री पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है, थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, यानी कि ऑप्शन जो आपका दिया गया है ना बी नंबर, इसको आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। एकदम दिमाग में बैठाते जाइए, एग्जाम में बैठिएगा, काफी ज्यादा मतलब कि आप क्वेश्चन को सॉल्व करोगे एक भी दिक्कत होने वाला नहीं है इस साल, है ना। बस लगातार आप एक एक वीडियो को देखेंगे तो है ना। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि यदि रूट टू कॉस थीटा बराबर वन हो तो थीटा का वैल्यू क्या होगा। अब देखिए कितना इजी क्वेश्चन है, बस ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। त्रिकोणमिति तो काफी इजी होता है, बस आपको सोचने की मतलब कि ये होती है, आप अच्छे से नहीं सोचते, आपको पहले ही कहते हैं कि नहीं ये कठिन है, इसलिए कठिन लगना शुरू हो जाती है। काफी ईजी होता है। देखिए यहाँ पे कह रहा है टू है ना कॉस थीटा बराबर वन, तो कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा, वन बटे के रूट टू हो जाएगा। अब देखिए कॉस थीटा में किसका जो वैल्यू होता है वन बटे के रूट टू होता है, बिल्कुल। तो आप सभी को पता है कि जो 45 का वैल्यू होता है ना वो आपका क्या होता है वन बटे रूट टू होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका बी नंबर हो जाएगा। कितना ईजी है, है ना। देखिए इसका क्या हो जाएगा आंसर आपका बी नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, है ना। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कह रहा है कि यदि अल्फा कमा बीटा बहुपद एफ इंटू एक्स बराबर x square minus three x plus five के मूल हो तो वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू आपको बताना है। तो यहाँ इसको बनाने के लिए काफी इजी तरीका आपको बताया था कि जब भी आपको वन बटे अल्फा आप प्लस वन बटे बीटा का वैल्यू आपको पूछेगा तो बस आपको एक बाटा लगा देना है। अब उसके बाद से क्या करना है कि बीच वाले मान लिख लेना है, तो बीच वाला मान क्या है माइनस का तीन है, तो माइनस तीन लिख लिए। और उसके बाद से क्या करना है कि अंतिम वाला मान आपको लिख लेना है, लिख लेना है क्या चीज फाइव है, क्योंकि यहाँ पे देखिए फाइव है। अब आपको क्या करनी है, एक बात को ध्यान रखना है, अगर बीच वाले में माइनस होगा तो माइनस को हटा देंगे और माइनस नहीं होगा तो माइनस लगा देंगे। तो यहाँ पे माइनस दिया गया है, यानी कि इसको हम लोग प्लस कर देंगे, तो तीन बटे पांच आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए तीन बटे पांच कहाँ पे दिया गया है, तो आपका ऑप्शन कहाँ पे दिया गया, तो सी नंबर में दिया गया, तो आपका सी नंबर क्या होगा बिल्कुल करेक्ट उत्तर इसका हो जाएगा। नहीं तो आप इसे सॉल्व करके बना सकते हैं। पहले आप अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू निकालिए, इसमें कैसे बनाइएगा, पहले वन बटे अल्फा प्लस वन बटे बीटा अगर आप फार्मूला बनाना चाहते हैं तो इसे आप लोग सबसे पहले इसे सॉल्व कीजिए तो अल्फा बीटा हो जाएगा, फिर यहाँ ऊपर क्या हो जाएगा बीटा अल्फा, और alpha beta B, alpha plus beta का वैल्यू निकालिए, फिर अल्फा इंटू बीटा का वैल्यू निकालिए और उसके बाद से उसे भाग दीजिए, तब आपका आंसर आएगा। लेकिन काफी इजी तरीका आपको बताए थे तो उसे आप बना सकते हैं। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न बहुत ही शानदार प्रश्न है कि यदि द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के दोनों मूल बराबर हो तो द्विघात समीकरण का विविधकर क्या होगा, यानी कि विवेचक जो होता है ना डी, डी का वैल्यू क्या होगा जब मूल बराबर हो तब। ये काफी आसान क्वेश्चन है, काफी इजी क्वेश्चन है, है ना। तो जब बराबर होता है तो डी बराबर, ये जब मूल जो होता है वह बराबर होता है क्या होगा, डी बराबर क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन जो हो जाएगा क्या हो जाएगा आपका ए नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए प्रश्न काफी इंपोर्टेंट प्रश्न है और प्रश्न हम सभी क्या कह रहा है कि कार्तीय तल में स्थित किसी बिंदु तीन कमा माइनस चार में कोटि का वैल्यू जो होता है वह कितना होता है, कोटि का वैल्यू। अब देखिए आपको हमने बताया था कि दो मान दिया गया होगा, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, और इसमें जो होगा सबसे अंतिम वाला मान होगा वही आपका कोटि होगा, जो सबसे पहले होगा वो भुज होगा। तो अंतिम में क्या है इसमें माइनस का चार है, तो माइनस का चार आपका क्या हो जाएगा, आपका यहाँ पे जो हो जाएगा वो कोटि का वैल्यू हो जाएगा, यानी कि माइनस चार आपका आंसर क्या हो जाएगा, हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना, कितना ईजी है ना, काफी आसान क्वेश्चन है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न हम सभी का क्या कह रहा है। अगला जो प्रश्न है बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। देखिए यहाँ पे फॉर्मूला ही पूछ दिया गया है कि यदि किसी घनाभ की लंबाई एल, चौड़ाई बी और ऊंचाई जो दिया गया हो अगर एच दिया गया हो तो घनाभ का आयतन क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि घनाभ का जो आयतन होता है क्या होता है बाबू, बिल्कुल एल बी एच होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा, है ना। क्या हो जाएगा, एल गुणे बी गुणे एच होता है, यानी कि लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई होता है ना। तो क्या हो जाएगा ऑप्शन आपका ए नंबर आपका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। बहुत ईजी प्रश्न है कि त्रिभुज एबीसी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण जो है बी जो है नब्बे डिग्री है और कोण ए जो है वह चालीस डिग्री है, तो कोण सी का वैल्यू आपको बताना है। काफी शानदार क्वेश्चन है, ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। देखिए यहाँ पे देखिए काफी बढ़िया से समझिए इसे। कह रहा है कि सपोज मान लीजिए एक आपका एक त्रिभुज है, ये आपकी जो समकोण त्रिभुज है, तो समकोण त्रिभुज आप इस तरीके से बना सकते हैं बिल्कुल। अब यहाँ पे आप कर लीजिए ए, यहाँ पे कर लीजिए बी और यहाँ पे कर लीजिए सी। यहाँ पे कह रहा है जो वैल्यू वह कह रहा है कि कोण बी बराबर नब्बे डिग्री है, यानी कि ये नब्बे डिग्री हो गया, और कोण ए बराबर चालीस डिग्री दिया गया है बिल्कुल, और कोण इसका वैल्यू पूछ रहा है या नहीं। अब देखिए यहाँ पे नब्बे हम लोग को पता ही है और यहाँ पे चालीस हम लोग को पता ही है, यानी कि दो जब मान पता चल गया तो तीसरा मान तो आसानी से निकल सकता है। क्यों? क्योंकि हम सभी जानते हैं कि त्रिभुज के अंतःकोणों का योगफल जो होता है वो कितना होता है, एक सौ अस्सी होता है, यानी कि नब्बे और चालीस को जोड़ देंगे और एक सौ अस्सी में से घटा देंगे तो वैल्यू आ जाएगा। तो नौ नब्बे और चालीस कितना होता है, एक सौ तीस, और एक सौ तीस जो है हम लोग एक सौ अस्सी में से अब घटा देंगे तो एक सौ अस्सी में से एक सौ तीस घटाएंगे तो कितना आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा कितना, पचास हो जाएगा। तो पचास कहाँ पे दिया गया आपका ऑप्शन क्या देगा, डी नंबर पे दिया गया। तो काफी इजी है ना, काफी आसान है बाबू, हर चीज एक एक समझ में आएगा, बस आप ध्यानपूर्वक शांति जगह बैठ करके कान में ईयरफोन लगा करके देखिए। अगर मिस कीजिएगा तो काफी ज्यादा दिक्कत हो जाएगा बाबू। अगर ईयरफोन नहीं है फिर भी आप शांत जगह बैठ करके प्रयास करिएगा क्वेश्चन को समझने का। अगला देखिए, आपके पास भले ही कम समय है लेकिन उतने ही कम समय में आप अगर एक ही क्वेश्चन को पढ़ना है तो बढ़िया से पढ़ लीजिए। मेरा कहने का मतलब ये है, ऐसा नहीं हो कि आप सारे क्वेश्चन को पढ़ लें पता चला कि आपको एक भी याद ही नहीं है, तो ऐसा कभी भी गलती नहीं करनी है। अगर आप एक ही क्वेश्चन का जवाब दे पाते हैं तो बढ़िया से दे ताकि उसमें फुल आपका नंबर मिल जाए, है ना। बढ़िया से समझे अगर एक ही क्वेश्चन को आप समझ रहे हैं, कोई दिक्कत होने वाली नहीं है आपकी, है ना। तो जल्दी से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए जल्दी से, काफी कम समय आपके पास बचा हुआ। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि टेन पच्चीस डिग्री, टेन बीस डिग्री और टेन पैंतालीस पैंसठ डिग्री और टेन सत्तर डिग्री का वैल्यूज होगा कितना होगा। तो ये भी काफी इजी होता है, बस आपको इसमें बस इतना बस याद करके रखिए, काफी कम समय है। इसका केवल आंसर बता देते हैं और इसका जो आंसर होगा ना आपका एक होगा, बस इसको सॉल्व कीजिएगा तो भी आपको एक ही आएगा। अगर ऐसा कहीं पे भी क्वेश्चन आ जाए, टेन के जगह कॉट आ जाए, कोसेक आ जाए, कोसेक आ जाए, सेक आ जाए, साइन आ जाए, कुछ भी आ जाए, बस आपको एक वैल्यू याद करके रखना है अगर ऐसा क्वेश्चन पूछता है तो, है ना। बस आपको एक याद करके रखना, एक होता ही है। अगला देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, काफी इजी क्वेश्चन है। और क्वेश्चन कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में दिया गया है कि ए बी बट्टा पी क्यू और बी सी बट्टा पी आर आर पी, तो क्या होगा। यानी कि एक त्रिभुज यहाँ पे बने, दो त्रिभुज यहाँ पे दिया गया है, एक एबीसी है, है ना, और उसके बाद से जो है आपका एक क्या चीज है बाबू, तो आपका है पी क्यू और यहाँ पे आपका क्या है बाबू, तो यहाँ पे आर है। यहाँ पे कह रहा है कि ए बी बट्टे पी क्यू, यानी कि इसका ए बी जो है ना उसके बट्टे में क्या है, पी क्यू है, ठीक है, इसके बट्टे ये है। उसके बाद से कह रहा है कि बी सी, यानी कि इसका जो वैल्यू है ना, मतलब कि इतने बट्टे इतना है ना, पी आर है आपकी यहाँ पे नहीं, इसका बराबर जो है आर पी दे रहा है ना जी, तो आर और पी, हाँ ये है, यानी कि इसके बट्टे ये है। तो आपको क्या बताना है, यहाँ पे बताना है कि कोण बी बराबर कोण क्यू होगा, या कोण ए बराबर कोण पी होगा, या कोण ए, कोण ए बराबर कोण आर होगा, या फिर कोण बी बराबर कोण पी होगा। तो ये क्वेश्चन का उत्तर हमने आपको बहुत बार बताया हुआ है कि इसका जो आंसर होता है वो क्या होता है, कोण बी बराबर कोण पी होता है। यानी कि ये जो होता है ना कोण बी, ये पी के बराबर हो जाएगा, क्योंकि इसके बट्टे जो है वो ये दिया गया था, और इसके बट्टे जो है देखिए नीचे वाला का जो बीसी बट्टे क्या दिया गया था, पी आर, पी आर दिया गया था, यानी कि ये दिया गया था। तो ये जो वैल्यू हो जाएगा ना कोण बी, वो इसके बराबर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, इसको सिद्ध कराने के लिए आप, आ, सिद्ध करा करके भी बताया गया है, आप जानते हैं इसके बारे में, है ना। तो आप इसे याद करके रखिएगा कि कोण बी बराबर क्या होगा, कोण पी होगा, ठीक है। ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, डी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न काफी इजी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन अभाज्य संख्या है। यहाँ पे अभाज्य संख्या की पहचान करनी है कौन है, तो आपको हमने कई बार बताया कि अभाज्य संख्या वही होती है जिसका गुणखंड दो से ज्यादा न निकलता है, यानी कि जो दो, दो से ज्यादा संख्या से विभाजित नहीं होती है, कटती नहीं है, वही हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए ग्यारह है, ग्यारह को जब आप कटाइएगा तो एक वन से कटेगा, एक खुद संख्या से कटेगा ग्यारह से, इसके अलावा कोई दूसरा संख्या से कटेगा तो कहिएगा सर नहीं कटेगा, तो बिल्कुल जब नहीं कटेगा तो ये आपका आंसर हो जाएगा। लेकिन आप आ, अगर दूसरा क्वेश्चन देखने हैं तो सब जो है वह दो से ज्यादा संख्या से कट सकता है, है ना। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न देखिए काफी इजी क्वेश्चन है और कह रहा है प्रश्न कि one plus cot square theta बटे one plus tan square theta का वैल्यू जो होता है वो कितना होता है। तो देखिए ये जो वैल्यू होता है ना वो आपका कॉट स्क्वायर थीटा का बराबर होता है। कैसे होता है इसे समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे one plus cot square theta है तो one plus cot square theta के बदले cos square cos square theta बटा साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं बिल्कुल, कि क्योंकि कॉट स्क्वायर थीटा बराबर होता है कोस स्क्वायर थीटे बटे की साइन स्क्वायर के थीटे। अब देखिए यहाँ पे जो one plus tan square theta दिया गया तो टेन स्क्वायर थीटा के बदले आप क्या लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं आप साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटे, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि साइन थीटा बटा कॉस थीटा क्या होता है, टेन थीटा का बराबर होता है। अब इसको जब आप एलसीएम निकालिएगा, क्या कीजिएगा, एलसीएम निकलेगा, तो यहां से जब आप एलसीएम निकालकर जब इसे सॉल्व कीजिएगा तो ऊपर आपका क्या बचेगा, ऊपर ऊपर जो है आपको बचेगा कॉस स्क्वायर थीटा और नीचे बचेगा साइन स्क्वायर थीटा। तो ऊपर जब कॉस स्क्वायर थीटा बढ़ जाएगा, है ना, नीचे जब आपका साइन स्क्वायर थीटा बच जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा, तो कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा। इसको कंफ्यूज मत होइएगा, आराम से सॉल्व कीजिएगा, आपका आंसर होगा डी नंबर, ठीक है। बस आपको सॉल्व कर लेना, कैसे करना सारी चीजें तो हमने आपको बता ही दिया है, है ना, काफी कम समय है आपके लिए। चलिए
Objective subjective model paper online test देने के लिए आपको प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाकर के सर्च करना है dls education, जो चैनल का नाम है। जैसे ही आप सर्च कीजिएगा dls education तो आपके सामने हमारा ऑफिशियल ऐप ओपन होकर के चला आएगा। यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिलेगा इंस्टॉल करने के लिए, तो आपको इंस्टॉल करना होगा। हमारे मोबाइल में इंस्टॉल हो चुका है तो यहाँ पे ओपन दिखा रहा है, तो आपको क्या करना है, इस ओपन पे क्लिक करना है, यानी कि ऐप को इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर से जाकर के dls education official app को। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया गया है, जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरीके से आपके सामने ओपन होकर के चला आएगा।
और यहाँ पे आपकी खास बात यह है कि बिहार बोर्ड से जो भी न्यूज आती है आपको यहाँ पे आपको न्यूज भी मिल जाएगी। यहाँ पे आपको साइंस पे क्लिक करते हैं तो साइंस का यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आपको क्या चाहिए, क्या आपको ऑब्जेक्टिव चाहिए, सब्जेक्टिव चाहिए, मॉडल पेपर टेस्ट चाहिए या फिर ऑनलाइन चाहिए, ये ऑनलाइन टेस्ट चाहिए, क्या चाहिए आपको। जैसे मान लीजिए कि ऑब्जेक्टिव चाहिए तो ऑब्जेक्टिव पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे प्रत्येक चैप्टर का नाम आ जाएगा। आप जिस भी चैप्टर पे क्लिक करना चाहते हैं तो क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने पूरा का पूरा क्वेश्चन यहाँ पे आ जाएगा। तो जल्दी से जाकर के प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए DLS education official app और अपना तैयारी कीजिए। यहाँ पे सभी सब्जेक्ट का आपको तैयारी जबरदस्त तरीके से कराई जा रही है और हमारे वेबसाइट जाकर के सर्च कीजिएगा गूगल पे डीएलएस एजुकेशन ऑफिशियल।
अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, सॉल्व कीजिए। हाँ हो जाएगा, एकदम सॉल्व हो जाएगा बाबू, एकदम सॉल्व करके देखिए हो जाएगा, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अगर नहीं होता है फिर भी आप हमसे कहिएगा तो जस्ट इसके बाद वाला वीडियो में आपको हमने बता देंगे, उसको सॉल्व करके बता देंगे हम। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, यदि एक वृत्त का परिमाप और क्षेत्रफल जो है संख्यात्मक रूप से बराबर होता है तो उस वृत्त की जो होती है त्रिज्या जो होती है वह क्या होती है। ये काफी इजी क्वेश्चन है, है ना, काफी इजी क्वेश्चन। क्या होता है, टू मात्रक होता है। अब क्यों होता है इसके बारे में भी कहिएगा तो हम बता देंगे। यहाँ पे देखिए काफी इजी क्वेश्चन कह रहे कि एक वृत्त का परिमाप, परिमाप क्या होता है आप सभी को जानते हैं, और क्षेत्रफल क्या होता है आप सभी जानते हैं। तो टू पाई आर होता है और क्या होता है पाई आर स्क्वायर होता है, यही होता है ना। तो पाई से पाई कट गया, एक बार से एक बार कट गया, आर बराबर क्या होता है दो ही ना बचा, तो यही बना वृत्त की त्रिज्या क्या होती है आर बराबर दो हो गया, बस आंसर तो आपका हो गया। यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए समझ में आ रहा है तो जल्दी से लाइक कीजिए, अभी तक लाइक नहीं किया है तो जो और दोस्तों को जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि जब तक आप दोस्त को शेयर नहीं कीजिएगा तो उनका नुकसान हो जाएगा बाबू। प्लीज उनको शेयर कर दीजिएगा, बोल दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके पढ़ाई करें, क्योंकि समय काफी पा, आपके पास काफी कम समय बचा हुआ है। अब अब आप परीक्षाएं देने जाने वाले हैं, फाइनल आपकी जो है वीडियो बन रही है। अगला क्वेश्चन कि बिंदु दो कमा तीन की दूरी मूल बिंदु से क्या होगी। तो देखिए मूल बिंदु से दूरी आपको ज्ञात करनी होगी, तो काफी आसान क्वेश्चन है, कुछ भी आपको नहीं करना है। यहाँ आपको बस एक रूट लगाना है और दोनों संख्याओं का स्क्वायर करके जोड़ देना है, यानी कि दो का स्क्वायर कीजिएगा चार और तीन का स्क्वायर कीजिएगा नौ, तो नौ चार कितना हो जाएगा तेरह, तो तेरह आपका क्या हो जाएगा आंसर का हो जाएगा। समझ में आ रहा है कैसे होगा, यहाँ पे तेरह इसका आंसर हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना है, जब भी आपसे मूल बिंदु का दूरी पूछेगा तो रूट लगाना है, दोनों संख्याओं का स्क्वायर करके जोड़ देना है, आपका आंसर आ जाएगा। जैसे कि दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, तो नौ चार तेरह आंसर आपका हो गया। अगर ये रूट से बाहर जाता है तो रूट से बाहर कर लेते, नहीं जाता है तो आप लगा दीजिएगा वही, है ना, यानी कि गोला आपको लगाने के मिलेगा तो लगा दीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, काफी इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दो संख्याओं का एचसीएफ पंद्रह और एलसीएम जो है वो नब्बे हो तो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। तो संख्याओं का गुणनफल क्या होगा, काफी इजी क्वेश्चन है। देखिए आपको बताया गया है कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है एचसीएफ गुणे एलसीएम, यानी कि अगर एलसीएम का मान और एचसीएफ का मान, यानी कि लस यानी कि लघुत्तम समापवर्तक महत्तम समापवर्तक के मान को गुणा कर देंगे तो दोनों संख्याओं का मान निकल कर चला आएगा। यानी कि बस आप यहाँ पे क्या करना है, आपको पंद्रह गुणे नब्बे कर देना है। तो पंद्रह गुणे नब्बे करेंगे तो इसका जो वैल्यू हो जाएगा कितना हो जाएगा, काफी इजी क्वेश्चन है, कई बार आपको बताया भी गया है बाबू, जो बच्चे हमारे चैनल से काफी दिनों से जुड़े हुए हैं उनको तो पता है ही बिल्कुल। तो इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका सी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बाबू, सी नंबर हो जाएगा कि यहाँ पे जब गुणा कीजिएगा तो क्या होगा तेरह सौ पचास होगा। ठीक है, यहाँ पे पंद्रह में जब नब्बे से गुणा कीजिएगा तो क्या होगा आपका तेरह सौ पचास होगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। कुछ भी यहाँ पे करना नहीं है, बस आपको गुणा कर देनी है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न कह रहा है कि टू थीटा बराबर साठ डिग्री हो तो थीटा का वैल्यू कितना होगा। तो ध्यान से देखिए, साइन थीटा का वैल्यू क्या होगा, ध्यान से देखिए। यहाँ पे कह रहा है टू थीटा बराबर है साठ डिग्री, तो थीटा पहले निकालिए, तो थीटा बराबर क्या होगा साठ बटे टू, यानी कि क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा। अब थीटा के बदले जब तीस आ गया तो यहाँ पे साइन थीटा पूछ रहा है, तो थीटा के बदले तो आप तो तीस रख लेंगे ना। अब बताइए कि साइन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है। अब हो गया ना कि कितना इजी, बस अब यहाँ पे तो केवल साइन तीस डिग्री का वैल्यू पूछा तो साइन तीस डिग्री का वैल्यू कितना होता है वन बटे टू होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या हो जाएगा इसका आंसर, ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। अगला देखिए, काफी जबरदस्त क्वेश्चन कह रहा है कि आकृति में पी ए तथा पी बी दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार है कि पी ए बराबर आठ सेंटीमीटर हो, कोण ए पी बी बराबर जो है साठ डिग्री हो, तो स्पर्श रेखा पी और बी की लंबाई बताना है। पी और बी की लंबाई बतानी है। तो ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, क्योंकि दोनों जो होगी है ना, यहाँ पे अगर स्पर्श करिए तो दोनों जो होगी दूरी होगी इसकी जो होगी वो बराबर होगी, यानी कि इसका भी आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन ए नंबर हो जाएगा, यानी आठ ही हो जाएगा। अगर यहाँ पे आठ दिया गया तो यहाँ पे भी क्या हो जाएगा आठ ही हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न हम सभी का कह रहा है, बहुत इजी क्वेश्चन है कि दो रैखिक समीकरण के आलेख प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, तब रैखिक समीकरण का हल क्या होगा। प्रतिच्छेदी रेखा है तब, तो देखिए जब भी प्रतिच्छेदी रेखा की बात करता है तो प्रतिच्छेदी रेखा में क्या होगा आपका ऑप्शन एक हल होगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका डी नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। प्रतिच्छेदी रेखा करता है तो कितना होता है बाबू एक होता है, यानी ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वह कह रहा है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है, किसने कहा था। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और ये जो क्वेश्चन है वो आपको दीर्घ उत्तरीय में यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में ये पूछा जाता है। इसको सिद्ध जरूर कर लीजिएगा बाबू परीक्षा देने से पहले, इस साल ये आने की काफी ज्यादा चांस है आपकी परीक्षा में, यह आएगा ही कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात जो है सदैव होता है, यह किसने कहा था आपको ये बताना, बताना है। तो इसका आंसर होगा थेल्स ने कहे थे। तो यही है थेल्स का परिमेय, है ना। तो थेल्स का परिमेय और थेल्स का विलोम ये आपको याद होनी चाहिए। उसके बाद से पाइथागोरस का परिमेय और पाइथागोरस का विलोम ये आपको याद जरूर होनी चाहिए। आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न कह रहा है कि चक्रीय चतुर्भुज के समूह कोणों का योग क्या होता है। चक्रीय चतुर्भुजों के समूह कोणों का जो योग होता है ना, केवल समूह कोणों का यहाँ पे योग पूछा है, तो चक्रीय चतुर्भुजों का समूह कोणों का योगफल जो होता है वह 180 डिग्री होता है। कितना होता है बाबू 180 डिग्री होता है, यानी कि ऑप्शन जो दिया गया है ना डी नंबर, वो आपका डी नंबर बिल्कुल करेक्ट उत्तर है। अगला नंबर प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि दो गोले के आयतन का अनुपात जो है वह 125 अनुपात 27 हो तो पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। काफी इजी क्वेश्चन है, बस आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे आपको क्या दिया गया गोले का आयतन, यानी कि फोर पाई आर क्यू बटे फोर पाई आर क्यू रखेंगे, ठीक है। अब दो गोला दिया गया है तो एक का आर वन कर लेते हैं, एक को are to कर लेते हैं, और एक गोले का जो आयतन दिया गया है 125 दिया गया है और एक का आयतन दिया गया है 27। यहाँ देखिए फोर पाई से फोर पाई कट गया, बच गया क्या चीज, आर वन क्यू बटे are to का क्यू। अब देखिए आर वन का क्यू बटे की are to का क्यू जब बच गया, आर वन का क्यू बटे की are to का क्यू बराबर क्या बच गया, यहाँ पे 125 बटे की 27 बच गया, ठीक है। अब यानी कि आर वन जो हम लोग का वैल्यू निकालना है और are to का जो वैल्यू निकालना है, यानी कि जो यहाँ पे क्यू है, तो अब यहाँ पे स्क्वायर की जगह क्यू करेंगे, यानी कि 125 का क्यूब कितना होता है, तो पांच ही ना होता है, पाँचा पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, तो यानी हो जाएगा पाँच और तीन, ये सत्ताईस का क्यूब कितना हो जाएगा, तो तीन हो जाएगा, तीन त्रिका नौ, नौ त्रि सत्ताईस, यानी कि पाँच बटे तीन, यानी कि एक आर का वैल्यू निकला पाँच और एक आर का वैल्यू निकला तीन। जब एक आर का वैल्यू निकल गया पाँच और एक आर का वैल्यू निकल गया तीन, तो यहाँ पे आपकी इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात बता दीजिए, तो पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे भी लिखिए फोर पाई आर स्क्वायर, क्योंकि इसको आपको क्या बताना है, यहाँ पे इसको हम लोग को क्या बताना है जी, इसका अनुपात बताना है। तो यहाँ पे आर वन कर लेते हैं, यहाँ पे भी हमने are to यहाँ पे कर लिया, इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे आर वन are to इसलिए किए हैं ताकि पहचान में आए। और यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी कट गया, ये फोर पाई से फोर पाई जो है कट गया। अब ये आर वन स्क्वायर, तो आर वन का वैल्यू कितना आया था बाबू, तो आर वन का स्क्वायर ये था आपका पाँच आया, तो पाँच का स्क्वायर कर दीजिए, और नीचे are to का वैल्यू कितना आया था तीन, तो तीन का स्क्वायर कर दीजिए, यानी कि पाँच का स्क्वायर पच्चीस और तीन का स्क्वायर नौ, यानी कि पच्चीस अनुपात नौ, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना, काफी इजी क्वेश्चन है। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए अगला जो प्रश्न है हम सभी का, वो प्रश्न कह रहा है कि यदि कॉस थीटा बराबर जो है वह एक्स हो तो सेक थीटा का वैल्यू आपको कितनी होगी, है ना। कॉस थीटा बराबर अगर एक्स दिया गया हो तो कॉस थीटा का वैल्यू आपको बताना है, सेक थीटा का वैल्यू आपको बताना है। तो काफी इजी क्वेश्चन है, इसमें आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना याद रखिए कि जहां पे भी है ना आपको क्या दिया गया हो, जहां पे भी आपको कॉस थीटा बराबर एक्स दिया गया हो तो सेक थीटा का यदि आपसे वैल्यू पूछेगा तो ज्यादा कुछ दिमाग और ज्यादा कुछ सोचने की जरूरत जो है आपको नहीं है। यहाँ पे आपको फटाफट से ठीक कर देनी है वन बटे एक्स पे, यानी कि वन बटे जो एक्स होगी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसे क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, इसके बारे में हम, हम आपको बता देंगे। आपके पास देखिए समय काफी कम है, तो ये देखिए क्वेश्चन पूछेगा तो सेम पूछेगा, है ना, इधर उधर से नहीं पूछेगा, तो काफी इजी है, बस आपको इतना पे ठीक कर देना है, वन बटे एक्स भी कर देना है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि यदि त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के निर्देशांक अगर ए बराबर दो चार और बी बराबर जीरो छः और चार बराबर कितना दिया गया, चार कमा माइनस वन दिया गया, त्रिभुज के केंद्र के निर्देशांक जो होगी क्या होगी। तो काफी इजी के केंद्र के निर्देशांक बताने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना है कि सब में से पहला पहला को जोड़ करके आपको तीन से भाग देना है। तो ध्यान दीजिए यहाँ दो को जोड़िए, दो प्लस देखिए ध्यान से सब में का पहला यानी कि सबसे पहले में दो है, दो प्लस जीरो प्लस चार बटे तीन, तो चार और जीरो चार और दो छः, छः बट्टे दो छह बटे तीन कितना हो जाएगा आपका, दो हो जाएगा, यानी कि एक आ गया दो। अब उसके बाद वाला का सबको जोड़ करके तीन से भाग दे दीजिए, तो चार, उसके बाद वाला सब में का तो छह अब माइनस का वन, तो चार छह दस और दस में से घट गया कितना नौ, नौ बट्टे तीन, तो नौ बट्टे तीन की जगह कितना हो जाएगा तीन, यानी कि दो कमा तीन इसका आंसर क्या हो जाएगा आ जाएगा। तो दो कमा तीन जो होगा इसका क्या हो जाएगा आंसर आपका बी नंबर इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। समझ में आ रहा है, कुछ भी नहीं करना है, बस सबका पहला पहला जोड़ करके तीन से भाग देना है, फिर इसके बाद से दूसरे दूसरा जोड़ करके तीन से भाग दे देना है, आपका आंसर आसानी से आ जाएगा। अगला नंबर प्रश्न देखिए, काफी इजी प्रश्न है कि दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं अगर तीन अनुपात पांच के अनुपात में है तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। तो देखिए ये काफी इजी क्वेश्चन है, यहाँ पे आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जब भी आपको भुजा दिया गया है ना तो दोनों भुजाओं को स्क्वायर कर दीजिए, यानी कि तीन के स्क्वायर नौ और पांच के स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस, है ना, तो यानी कि हो जाएगा नौ अनुपात पच्चीस, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी नंबर इसका क्या हो जाएगा बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस इसका स्क्वायर आपको कर देनी है। आइए बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो देखिए अगला नंबर प्रश्न है कि बिंदु चार कमा माइनस का वन और बिंदु दो कमा तीन के बीच की दूरी आपको ज्ञात करनी है। तो देखिए काफी इजी क्वेश्चन है, कई बार आपको हमने बताया है। यहाँ पे जब भी दूरी आपको निकालना होगा तो क्या कीजिएगा, आप अंडर रूट लगाइएगा और इसमें का जो पहला होगा और इसमें का पहला होगा इसको घटा करके स्क्वायर कर दीजिएगा, यानी कि दो में से माइनस को चार घटेगा तो माइनस का दो होगा और माइनस दो का स्क्वायर कीजिएगा कितना कितना हो जाएगा चार हो जाएगा प्लस। अब यहाँ पे जो मान दिया गया उसके बाद वाला उसमें से और यहाँ का मान को घटाइएगा तो यहाँ पे तीन और माइनस वन को, को घटाइएगा तो माइनस तो पहले से इसमें लगा है, यानी कि माइनस मतलब प्लस हो जाएगा, तो यानी कि तीन एक अब चार हो जाएगा, तो चार का स्क्वायर कीजिएगा कितना हो जाएगा सोलह हो जाएगा, है ना। तो आप यहाँ पे देखिए सोलह और चार कितना हो गया बीस हो गया। जब सोलह और चार जब यहाँ पे बीस हो गया, रूट में बीस हो गया है तो रूट से आपको यहाँ पे बाहर ये बाहर करना होगा। तो जब इसको आप रूट से बाहर कीजिएगा तो फटाफट बताइए रूट से बाहर करेंगे तो क्या होगा, बिल्कुल तो हो जाएगा टू रूट फाइव हो जाएगा, क्या हो जाएगा टू रूट फाइव, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका डी नंबर इसका बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो अगला नंबर प्रश्न देखिए काफी इजी क्वेश्चन है कि समीकरण टू रूट टू का y square plus five y plus root two का विविधकर क्या होगा, यानी कि डी का वैल्यू निकालना है। तो डी बराबर क्या जानते हैं आप, डी बराबर ये नहीं जानते हैं बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी जानते हैं। तो बी स्क्वायर, बी के स्क्वायर यानी कि पांच का स्क्वायर, बी पांच है तो पांच का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस, अब माइनस चार गुने ए, ए का वैल्यू कितना है टू रूट टू है, इंटू यहाँ पे सी, सी का वैल्यू क्या है रूट का टू है। अब देखिए यहां से आपको सॉल्व करना है तो रूट टू और रूट टू गुणे कीजिएगा तो दो हो जाएगा, दो दूनी चार और चार चौका कितना हो जाएगा सोलह, और सोलह हो गया, और सोलह जब आ गया तो पच्चीस में से सोलह को घटाएंगे क्योंकि पच्चीस माइनस है, तो पच्चीस में से जब सोलह घटाएंगे कितना हो जाएगा नौ आ जाएगा आंसर, यानी कि आपका जो हो जाएगा आंसर क्या हो जाएगा नौ, यानी कि ऑप्शन कहाँ पे दिया गया है ए नंबर में दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। अगला देखिए प्रश्न काफी इजी क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिंदु तीन कमा चार और माइनस का तीन कमा आठ को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु का नियामक क्या होगा। तो मध्य बिंदु के नियामक आपको बताना होगा, तो काफी इजी क्वेश्चन है, काफी आसान, एकदम चुटकियों में बना सकते हैं आप। कैसे, तो देखिए ये जो भी जो भी दिया गया ना उसके पहला पहला वाला के साथ जोड़ करके दो से भाग दे दीजिए और दूसरा दूसरा के साथ जोड़ करके दो से भाग दीजिए। कैसे देखिए यहाँ पे तीन और तीन माइनस तीन को जोड़िए तो तीन आ जोड़ेंगे माइनस तीन को तो पहले माइनस था माइनस तीन बट्टे हो जाएगा कितना दो, तो ये हो जाएगा जीरो, जीरो बट्टा दो कितना हो जाएगा अब जीरो होता है तो खत्म, ये आपका हो गया जीरो।
उसके बाद देखिए अब ये चार और आठ को जोड़ेंगे हम लोग, ठीक है, इसमें का अंतिम वाला इसमें का अंतिम वाला से, तो चार और प्लस आठ कितना होगा बाबू बारह, और बारह में दो से भाग देंगे कितना हो जाएगा छः, यानी कि जीरो कमा छः आपका आंसर आ जाएगा। तो जीरो कमा छः देखिए कहाँ पे दिया गया है, ऑप्शन आपका डी नंबर में दिया गया है, तो डी नंबर आपका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले नंबर प्रश्न की। तो इस प्रकार से आप काफी इजी तरीके से बना सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है कि एक मीनार का उन्नयन कोण जो है उसके पाद से 21 मीटर की दूरी पर तीस, तीस डिग्री हो तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी। ध्यान से समझिएगा, एक मीनार का उन्नयन कोण उसके पाद से 21 मीटर की दूरी पर 30 डिग्री हो तो मीनार का जो वैल्यू होगा वह क्या होगा। देखिए यहाँ पे ध्यान से इस प्रकार से आपकी एक मीनार हो गई, मान लीजिए इस प्रकार से ये हो गई और इस प्रकार से त्रिभुज बनेगी, ठीक है। यहाँ पे आप ए बी और यहाँ पे जो आप यहाँ पे क्या कर लीजिए, आप सी कर लीजिए। इक्कीस दो दिया गया है आपका, इक्कीस दो दिया गया है वह नीचे दिया गया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है कि एक मीनार का उन्नयन कोण जो है उसके पाद से इक्कीस मीटर है ना दूरी पर है, तो इक्कीस मीटर यहाँ पे हो गया आपका। उसके बाद जो थीटा दिया गया वह कहाँ पे थीटा बनेगा, थीटा यहाँ पे आपकी क्या बनेगा, तीस डिग्री का थीटा आपको बन जाएगी। तो पूछ रहा है मीनार की ऊंचाई, यानी कि ए बी का वैल्यू आपको पूछ रहा है, ए बी के वैल्यू। तो जब ए बी के वैल्यू पूछ रहा है यानी कि टेन से बनेगा, क्योंकि टेन में ना होता है लंब बटे के आधार, तो टेन तीस डिग्री का वैल्यू क्या होता है, देखिए अब यहाँ से टेन तीस डिग्री बराबर क्या हो जाएगा, ए बी बट्टे की क्या हो जाएगा, बी सी हो जाएगा, है ना, ये हो जाएगा ना बी सी हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे टेन तीस का वैल्यू होता है वन बटे रूट थ्री होता है, यही होता है ना। अब बराबर यहाँ पे ए बी, ए बी का वैल्यू तो निकालना ही है, अब बट्टे का बी सी, बी सी का वैल्यू कितना है इक्कीस है। अब ये देखिए तिर्यक गुणा कीजिए तो थ्री रूट ए बी, क्योंकि ये तिर्यक गुणा कीजिएगा तो ए बी में रूट थ्री से गुणा होगा, तो रूट थ्री ए बी अब बराबर क्या हो जाएगा इक्कीस, तो रूट हो जाएगा थ्री रूट ए बी बराबर का इक्कीस। अब इसे सॉल्व कीजिए, ए बी का वैल्यू निकालिए तो ए बी बराबर क्या हो जाएगा इक्कीस बट्टे की रूट थ्री। और जब नीचे रूट है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि नीचे रूट कभी भी नहीं रखा जाता है, आपको इसको परिमीकरण करना होता है, तो परिमीकरण कर दीजिए। अब यहाँ पे जो है नीचे का ऊपर चला जाएगा, फिर इसे कर देंगे, यानी कि जिस संख्या का परिमीकरण करते हैं उसी से नीचे और ऊपर में गुणा कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे रूट थ्री से हम ऊपर नीचे दोनों में गुणा कर दीजिए, गुणा किए तो देखिए यहाँ से ध्यान से, तो यहाँ पे जो है इक्कीस में रूट थ्री से गुणे किया हो जाएगा रूट थ्री इक्कीस, ये होगा ना, और नीचे में रूट थ्री से रूट थ्री से गुणे कीजिए रूट थ्री होगा, यानी कि यहाँ पे जो है इक्कीस रूट थ्री बट्टे की कितना होगा थ्री होगा। अब इसको कटिए सात त्रिके इक्कीस, यानी कि सात रूट थ्री। अब इसका आंसर आया सात रूट थ्री, तो सात रूट जो थ्री है ना आपका आंसर क्या, आपका ऑप्शन सी नंबर है। एकदम दिमाग में बैठाते जानी है, एक एक क्वेश्चन आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी बच्चे छोड़ करके जा रहे हैं वीडियो को जाएंगे उनको काफी ज्यादा दिक्कत हो जाएगी। एक एक क्वेश्चन सीधे परीक्षा में क्वेश्चन पूछा जाएगा आपका यहाँ से। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। अगला प्रश्न है कि दो भिन्न त्रिज्याओं वाले वृत्त हमेशा होते हैं। दो भिन्न त्रिज्याओं वाले जो वृत्त होते हैं वो हमेशा क्या होते हैं, सर्वांगसम होते हैं, समरूप होते हैं, या फिर आपका सम, सर्वांगसम या समरूप दोनों होते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं होते। बिल्कुल, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका समरूप होते हैं। कई बार आपको हमने बताया है, तो इसका क्या आंसर हो जाएगा आपका, हो जाएगा ऑप्शन बी नंबर। अगला देखिए काफी इजी क्वेश्चन, और क्वेश्चन कह रहा है कि यदि कोसेक थीटा बराबर पांच बटे की थ्री है, पांच बटे थ्री है, तो कॉट थीटा का वैल्यू बताइए। तो काफी इजी है क्वेश्चन, है ना। तो इसका आप जवाब बताइए। तो कोसेक जो थीटा बराबर होता है वो क्या होता है, कर्ण बटे की क्या होता है बाबू, कर्ण बटे की आपको सभी, आप सभी को जानते हैं कि कर्ण बटे की लंब होती है ना। तो कर्ण बटे की लंब होती है यानी कि कर्ण का वैल्यू दे दी गया, लंब का वैल्यू दे गया, आधार का वैल्यू निकलना है। तो आधार का वैल्यू कैसे निकलता है, कर्ण का स्क्वायर माइनस की लंब का स्क्वायर। तो कर्ण का स्क्वायर यानी कि यानी कि पांच का स्क्वायर और माइनस का तीन का स्क्वायर, तो पांच का स्क्वायर क्या हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस में से तीन घटेगा तो तीन का स्क्वायर कीजिएगा नौ, तो सोलह, तब ये रूट में आता है सोलह, और नीचे आप जब इसे सोलह को बाहर कीजिएगा हो जाएगा चार, यानी कि आधार हो गया चार। तो जब आधार चार आ गया और लंब आपका तीन दिया गया है, तो ये कह रहा है कि कॉट थीटा, तो कॉट थीटा में होता है आधार बटे की लंब, तो आधार चार और बटे लंब तीन, यानी कि चार बटे तीन, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना कुछ? चलिए बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखिए, अगला जो प्रश्न है वो कह रहा है कि दो समरूप त्रिभुज एबीसी और डीईएफ इस प्रकार है कि टू ए बी बराबर जो होगा वह डी ई है, ठीक है, और बीसी बराबर आठ दिए गए, तो ई एफ का वैल्यू क्या होगा। और देखिए क्वेश्चन जो पूछा जाता है ना, एकदम यही क्वेश्चन आपके परीक्षा में उठा करके पूछ दिया जाएगा, इसको चेंज नहीं किया जाएगा, है ना। तो काफी इजी क्वेश्चन है, बस आप इसका आंसर याद करिए। इसका जो आंसर हो जाएगा आपका बिल्कुल काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, और इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन हो जाएगा सोलह, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका ए नंबर हो जाएगा। समझ में आ रहा है क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए नंबर हो जाएगा। और सबसे जबरदस्त क्वेश्चन आपका पचास नंबर, पचास नंबर देखिए प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सही है। यदि त्रिज्या आर वाले वृत्त के उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण जो है वह पी डिग्री है। पी डिग्री वाले को आपको बताना है। यहाँ पे काफी जबरदस्त क्वेश्चन है, लेकिन अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सोचिए मत, जल्दी से चैनल, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आपके पास काफी कम समय है। लाइक कीजिए फटाफट से, दोस्तों में शेयर कीजिए बिल्कुल। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बाबू, ऑप्शन आपका बी नंबर हो जाएगा कि पी बटे सात सौ बीस गुणे two pi R S, two pi R square. आप कहिए कि सर सात सौ बीस वाला क्यों हुआ, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर होता है, तो यहाँ पे टू दे दिया है तो टू से कटेगा तो क्या होगा, तीन सौ साठ हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब तो पी बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर हो गया कि नहीं हो गया, तो ये आपको घुमा करके दिया गया था। यहाँ ध्यान से देखिए, आप सभी जानते हैं कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर होता है। तो ये तो कहीं दिया नहीं गया है और बोला है कि जो थीटा है उसके बदले पी दे दिया गया है, तो यहाँ पे हमने तो पी रख दिया, तो पी बटे तीन सौ साठ गुणे पाई स्क्वायर होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे तो कोई ऑप्शन ही नहीं दिया गया है। लेकिन यहाँ पे देखिए घुमा करके दिया गया है, यहाँ पे जो सात सौ बीस है ना, यहाँ पे सात सौ बीस इसको कटा दीजिए तो तीन सौ साठ आ ही जाएगा, तो यानी कि पी बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा आपका क्या चीज बी नंबर। तो ये थी पूरे लाजवाब आपके वायरल क्वेश्चन, काफी जबरदस्त क्वेश्चन आपका पचास प्रश्न। तो ये प्रश्न आप एक एक क्वेश्चन को फिर से देखिए, काफी जबरदस्त है, सीधे परीक्षा में आपके पूछा जाएगा। फिर मिलते हैं इससे आपके कमाल की वीडियो के साथ। इसी तरह की लाइक सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कीजिए, और इसके पहले जितना भी वीडियो नहीं देखे सारे वीडियो एक एक करके देखिए, समय आपके पास काफी कम है।